नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। नवरात्रि शुरू होने से पहले घर ले आए इन छह में से कोई भी एक चीज नहीं होगी धन की कमी, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। दोस्तों, चैत्र माह में आने वाली नवरात्रि को चैत्र नवरात्रि के नाम से जाना जाता है। इस साल यह चैत्र नवरात्रि 2 अप्रैल 2022 दिन शनिवार से नवरात्रि प्रारंभ हो जाएगी। शास्त्रों में इस चैत्र नवरात्रि का विशेष महत्व है। नवरात्रि के दौरान मां भगवती के नौ रूपों की पूजा की जाती है। मान्यता है कि यदि आप नवरात्रि के नौ दिनों में देवी मां की आराधना सच्ची भक्ति और नियमों को ध्यान में रखकर करते हैं तो माता लक्ष्मी जी आपके घर में विराजमान रहेंगी। वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई है जिन्हें नवरात्रि पर घर लाना जरूर बहुत ही शुभ माना जाता है। इन चीज़ों को अगर आप अपने घर लेकर आते हैं तो आपके घर पे माता दुर्गा की कृपा हमेशा बनी रहती है और माता लक्ष्मी जी पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहती हैं और कभी भी धन की कमी नहीं होती है। नवरात्रि से पहले आपको अपने घर जरूर इन वस्तुओं को लेकर आने से काफ़ी शुभ माना जाता है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों नवरात्रि का दिन आदि शक्ति माँ को समर्पित होता है। इन दिनों में माँ दुर्गा के नौ अलग-अलग रूपों की पूजन किए जाते हैं। इस बार माता रानी नवरात्रि में डोली पर सवार होकर आई हैं और भक्तों के घर आएंगी और नवरात्रि के पावन पर्व पर माँ दुर्गा को प्रसन्न कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि नवरात्रि के नौ दिन तक माता रानी हमारे घर में वास करे और हम पर प्रसन्न हो और हम पर अपनी कृपा सदैव बनाए रखें और आशीर्वाद बनाए रखें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपको इन दिनों में कुछ विशेष वस्तुएं लाने से विशेष कृपा प्राप्त होती है? अगर आप इन वस्तुओं में से कोई भी एक चीज़ अपने घर पर लेकर आते हैं तो माता रानी की कृपा से पूरे साल जमकर पैसे बरसते हैं, कभी भी धन की कमी नहीं होती है। माता रानी की खास कृपा बरसती है। माता लक्ष्मी कृपा से पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस दिन साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। कुछ ऐसी वस्तुएं भी हैं जिन्हें घर से बाहर निकाल दें। टूटी फूटी हुई चीजें घर में बिल्कुल ना रखें। नवरात्रि से पहले आप अपने घर की साफ सफाई कर लें और माता भगवती माँ दुर्गा के आगमन के लिए इस दिन स्वच्छता का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, रखेंगे तो विशेष लाभ होगा। और माता दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपको इन छह में से कोई भी अगर एक चीज घर ले आते हैं तो पूरे साल धन की कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, इन छह में से सबसे पहली जो चीज है कमल का फूल, या फिर आप कमल का फूल नहीं लेकर आते हैं तो फिर आप कमल गट्टे की माला जरूर लेकर आएं। माँ लक्ष्मी जी कमल पर विराजमान रहती हैं। जी हाँ दोस्तों, उन्हें कमल का फूल अति प्रिय है, इसलिए मान्यता है कि नवरात्रि में कमल का फूल, कमल के फूल पर विराजमान माता लक्ष्मी जी बैठी हुई प्रतिमा घर लाने से देवी लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। इसलिए नवरात्रि शुरू होने से पहले आप ज़रूर लेकर एक कमल का, कमल में बैठी हुई प्रतिमा फ़ोटो ही लेकर आएँ। अगर आपको कमल ना मिले तो आप कमल में बैठी हुई माता लक्ष्मी जी को लेकर आएँ बैठी हुई मुद्रा में, या फिर आप चाहें तो कमल गट्टे की माला भी लेकर आ सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में धन धान की कमी कमी नहीं होगी और पूरे साल अन्न धन के भंडार भरे रहेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में जमकर पैसे आएँगे, धन के स्रोत हमेशा बने रहेंगे, कभी धन खत्म ही नहीं होगा। दूसरी चीज है पीपल के पत्ते। जी हाँ, हिंदू धर्म में पीपल के पत्ते का खास महत्व बताया गया है। माता लक्ष्मी जी पीपल के पत्ते में निवास करती हैं, इसलिए इस वृक्ष का बहुत ही अधिक महत्व है। इसमें 33 करोड़ देवी देवताओं का वास माना जाता है। नवरात्रि शुरू होने से पहले आप जरूर पीपल के पत्ते जरूर अपने घर ले आएँ और धन के स्थान पर आप उसमें ओम का चिन्ह बनाकर आप लिख दें तो विशेष लाभ होता है, या फिर आप चाहें तो उसमें स्वास्तिक बनाकर आप पूजा स्थल पर भी रख सकते हैं। नवरात्रि में अगर ऐसा करते हैं तो विशेष लाभ होता है। माता लक्ष्मी कृपा से कभी भी धन की कमी नहीं होती। माँ दुर्गा और माता लक्ष्मी कृपा हमेशा आपके घर में बनी रहती है। अगली चीज है, तीसरी चीज, लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा या फिर लक्ष्मी गणेश जी का चांदी का सिक्का। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार लक्ष्मी गणेश के बने सोने या चांदी के सिक्के बहुत ही शुभ माने जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार यदि आप नवरात्रि पर लक्ष्मी गणेश जी के सोने चांदी के सिक्के खरीदकर घर लाते हैं, पूजा स्थल पर स्थापित करते हैं, इनकी पूजा करते हैं, तो इससे आपके घर में पूरे साल आर्थिक तंगी दूर होगी और आपको अधिक से अधिक धन लाभ होगा और कभी भी धन खत्म ही नहीं होगा। आपको माँ का विशेष कृपा प्राप्त होगी और माता लक्ष्मी कृपा से घर में हमेशा भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। चारों दिशाओं से पैसे आएँगे, यहाँ तक कि गरीबी आपके घर से कोसों दूर चली जाएगी। अगली चीज है, चौथी चीज, मोर का पंख। देवी सरस्वती का वाहन मोर है, इसलिए नवरात्रि के दौरान नवरात्रि शुरू होने से पहले घर में जरूर मोर पंख जरूर लेकर आना चाहिए। मोर का पंख भगवान श्री कृष्ण जी को भी बहुत प्रिय होता है। यदि आप नवरात्रि से पहले मोर पंख लाकर आप इसे ईशान कोण में रखते हैं तो इससे आपके घरों में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है। और यदि ऐसा आप पूजा घर में स्थापित करते हैं, भगवान श्री कृष्ण जी को अर्पित करते हैं, तो इससे आपके जीवन में विद्या और धन की कमी कभी नहीं होगी। माता लक्ष्मी कृपा हमेशा बनी रहेगी, धन धान के भंडार भरे रहेंगे और आपके घर में कहीं न कहीं से धन के स्रोत बने रहेंगे। नौकरी, बिजनेस, व्यापार में लाभ होगा और अगर कोई विद्यार्थी हैं तो उन्हें भी विशेष लाभ होगा। शिक्षा के मामले में काफी ज्यादा उपलब्धि हासिल करेंगे। अब पांचवी जो चीज है दोस्तों, बता दें, केले का पौधा।
केले का पौधा शास्त्रों में केले का पौधा बहुत ही पूजनीय और आर्थिक परेशानियों को दूर करने वाला दृष्टिकोण से लाभकारी माना जाता है। माना गया कि नवरात्रि से पहले केले का पौधा अपने घर ज़रूर लगाना चाहिए। उसे गमले में लगाकर उसे रखें, ये काफ़ी शुभ माना जाता है। इससे पैसों की कमी दूर होती है, धन की कमी दूर होती है। माता लक्ष्मी कृपा से सदैव आपके घर में धन धान के भंडार भरे रहते हैं, गरीबी दूर होने लगती है और माता रानी के आशीर्वाद हमेशा आप पर बने रहते हैं। कभी भी धन खत्म ही नहीं होता। चारों दिशाओं से पैसे के आगमन और स्रोत बने रहते हैं। समाज में मान सम्मान बढ़ता है और साथ ही साथ धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होती है। संतान सुख का प्राप्त होता है। माता लक्ष्मी कृपा से अनेकों जगहों से आपको धन लाभ होता है। अब जो छठवीं जो चीज़ है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर माता लक्ष्मी जी के चरण पादुका। जी हाँ, माता लक्ष्मी जी का चरण पादुका अगर आप नवरात्रि शुरू होने से पहले घर लेकर आएँ तो विशेष लाभ होता है। परिवार के सभी सदस्यों में आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता और अनेक जगहों से धन का लाभ होता है। धन संपत्ति ऐश्वर्य में वृद्धि होने लगती है और आपके घर में कहीं न कहीं से धन सदैव आता रहता है और साथ ही साथ समाज में मान सम्मान, नौकरी, बिजनेस या व्यापार में लाभ और कहीं न कहीं न कहीं से आपको धन की प्राप्ति होती रहती है। साथ ही साथ घर में क्लेश दूर होते हैं। दोस्तों, अगर नवरात्रि शुरू होने से पहले इन छह में से कोई भी एक चीज़ अपने घर ले आते हैं तो विशेष लाभ होगा। या फिर आप चाहें तो इस दिन धनिया माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है, धनिया भी लेकर आ सकते हैं। या फिर आप चाहें तो नवरात्रि शुरू होने से पहले सात घोड़े दौड़ते हुए तस्वीर फोटो अपने घर पर जरूर लगाएँ। इन्हें आप उत्तर दिशा की ओर लगाएँ तो विशेष लाभ होगा। या फिर माता लक्ष्मी और गणेश भगवान की फोटो तस्वीर लेकर आएँ, मूर्ति लेकर आएँ तो ये विशेष लाभ होता है। कभी भी धन की कमी नहीं होगी। या फिर आप चाहें तो शंख लेकर आएँ। दोस्तों, इनमें से कोई भी एक चीज अपने घर जरूर लेकर आए नवरात्रि शुरू होने से पहले। फिर देखें कैसे माता लक्ष्मी की कृपा आपके घर में बरसती है। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखिएगा जय महालक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय महालक्ष्मी।